दोस्तों नमस्कार, आपके अपने चैनल SD ONLINE SHALA में फिर से आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे MOCK TEST 03 कक्षा आठवीं के संपूर्ण हल। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पे पहला प्रश्न है, 2019 नोवल कोरोना वायरस बीमारी का दूसरा नाम है। सही उत्तर है ए, कोविड नाइन्टीन। प्रश्न दो, कोरोना वायरस से बचने के लिए कौन सी सावधानी बरतने की ज़रूरत है? सही उत्तर है ए, छींकते और खांसते समय अपने नाक और मुंह को रुमाल या टिश्यू से ढकें। प्रश्न तीन है, इस विज्ञापन का उद्देश्य क्या है? सही उत्तर है ए, लोगों को कोरोना वायरस से बचाना। प्रश्न चार है, कोरोना वायरस से दूसरों को एवं स्वयं को कैसे बचाया जा सकता है? इसका सही उत्तर है डी, वायरस से बचाव के सभी उपाय अपनाकर। प्रश्न पाँच, कोरोना वायरस से बचाव के लिए आपस में कम से कम कितनी दूरी रखना चाहिए? सही उत्तर है बी, दो मीटर। इसके बाद है प्रश्न छः, यह अभियान किस लिए है? सही उत्तर है बी, मतदान के प्रति सजग बनाने के लिए। इसके बाद प्रश्न सात है, खेत खलिहान और गांव से निकलकर मतदान करने के लिए किसे प्रेरित किया जा रहा है? सही उत्तर है सी, मतदाताओं को। प्रश्न आठ, जागरूकता अभियान के लिए स्थानीय भाषा का उपयोग क्यों किया गया है? इसका सही उत्तर है बी, संदेश को अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाने के लिए। प्रश्न नौ, लोकतंत्र की मजबूती के लिए क्या आवश्यक है? इसका सही उत्तर है बी, सभी मतदाता वोट डालें। प्रश्न दस है, यह सूचना किस लिए जारी की गई है? सही उत्तर होगा सी, जनहित में। इसके बाद यहाँ पे अनुच्छेद है, इसके आधार पे प्रश्नों का जवाब देना है। प्रश्न ग्यारह, प्लेटफॉर्म पर लोगों ने क्या देखा? सही उत्तर होगा ए, थैला लुढ़कते हुए। प्रश्न बारह, टिकट कलेक्टर ने क्या समझकर किराया लिया? सही उत्तर है बी, कुत्ता समझकर। प्रश्न तेरह, इनमें से कौन सा कथन सही है? तो इसका सही उत्तर होगा सी, जेब में कछुआ था। फिर है प्रश्न चौदह, पापा ने बहुत कोशिश की वाक्य के स्थान पर कौन सा वाक्य प्रयोग किया जा सकता है? इसका सही उत्तर होगा बी, पापा ने बहुत प्रयास किया। प्रश्न पंद्रह है, इनमें से सबसे पहली घटना कौन सी है? तो इसका सही उत्तर होगा बी, थैला लुढ़कने लगा। प्रश्न सोलह है, गणित से संबंधित है ये, किसी शाला में सत्र 2019-20 में 200 छात्र अध्ययनरत थे। सत्र 2020-21 में शाला में अध्ययनरत छात्रों की संख्या 180 रह गई। छात्रों की संख्या में कमी का प्रतिशत निम्न में से क्या होगा? सही उत्तर है सी, दस प्रतिशत। प्रश्न सत्रह, तीन छः नौ तथा पंद्रह से विभाजित होने वाली सबसे छोटी पूर्ण वर्ग संख्या है। सही उत्तर है बी, नौ सौ। प्रश्न अट्ठारह, दी गई संख्या रेखा पर ए का मान क्या होगा? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा तीन बटे चौदह, यानी कि डी। प्रश्न उन्नीस है, तीन बटे सात धन तीन बटे चौदह गुना आठ बटे इक्कीस। इसका सही उत्तर होगा बी, पच्चीस बटे उनचास। प्रश्न बीस, नीचे दिए गए आंकड़ों की माध्यिका क्या होगी? सही उत्तर है डी, पच्चीस। प्रश्न इक्कीस, माइकल के पास कुछ कंचे हैं जिनकी संख्या रवि के कंचों की संख्या के पाँच गुने से दस कम है। यदि रवि के पास एक्स कंचे हैं तो माइकल के कंचों की संख्या को निम्न में से किस प्रकार प्रदर्शित किया जा सकता है? इसका सही उत्तर है सी, पाँच एक्स ऋण दस। इसके बाद है प्रश्न बाईस, नीचे दी गई आकृति में पी क्यू आर एस तथा क्यू एस आर टी एक ही आधार एस आर पर दो समांतर चतुर्भुज है। यदि क्यू आर लंब है क्यू एस पर तो कोण क्यू टी आर की माप कितनी है? इसका सही उत्तर है बी, साठ अंश। प्रश्न तेईस है, किसी शाला की प्रार्थना सभा में बारह सौ छियानवे विद्यार्थी इस प्रकार खड़े हैं कि प्रत्येक पंक्ति में उतने ही विद्यार्थी हैं जितनी पंक्तियां हैं, तो प्रत्येक पंक्ति में कितने विद्यार्थी हैं? इसका सही उत्तर होगा बी, छत्तीस। प्रश्न चौबीस है, एक आयत का क्षेत्रफल x square plus nine x plus twenty है। यदि इसकी चौड़ाई एक्स प्लस फोर है तो इसकी लंबाई कितनी होगी? सही उत्तर होगा ए, एक्स धन पाँच। प्रश्न पच्चीस, चार सेंटीमीटर भुजा वाले एक घन को एक सेंटीमीटर भुजा वाले एक घनों में काटा जाता है। प्रारंभिक घन और कटे हुए घनों के पृष्ठीय क्षेत्रफलों में क्या अनुपात है? इसका सही उत्तर है सी, एक अनुपात चार। इसके बाद प्रश्न छब्बीस है, एक वर्ग पट्ट का क्षेत्रफल चौरासी चौंसठ वर्ग सेंटीमीटर है, इसकी प्रत्येक भुजा की लंबाई कितनी होगी? इसका सही उत्तर है बी बयानवे सेंटीमीटर। नेक्स्ट है प्रश्न सत्ताईस, दिए गए समचतुर्भुज पी क्यू आर एस में ओ पी बराबर आठ सेंटीमीटर तथा क्यू एस बराबर बारह सेंटीमीटर है, भुजा पी क्यू की लंबाई कितनी होगी? इसका सही उत्तर है बी दस सेंटीमीटर। फिर है प्रश्न अट्ठाईस, संलग्न पाई चार्ट टीवी पर विभिन्न प्रकार के चैनलों को देखने वालों की संख्या को दर्शाता है। उपरोक्त पाई चार्ट अनुसार कौन सा कथन सत्य है? इसका सही उत्तर होगा बी मनोरंजन चैनल को देखने वालों की संख्या कुल संख्या के एक तिहाई से अधिक है। प्रश्न उनतीस, नीचे दिया गया दंड आलेख विभिन्न महीनों में बिजली की खपत को प्रदर्शित करता है। न्यूनतम बिजली की खपत एवं अधिकतम बिजली की खपत वाले महीने कौन से हैं? तो इसका सही उत्तर होगा बी फरवरी एवं मई। नेक्स्ट प्रश्न है, नीचे दिए गए चित्र में समान माप के छोटे ब्लॉकों को जोड़कर बड़े ब्लॉक बनाए गए हैं, किस बड़े ब्लॉक का आयतन सबसे अधिक है? इसका सही उत्तर होगा ए ब्लॉक एक। प्रश्न इकतीस, बूझो अपने घर जाना चाहता है, उसके सामने चार रास्ते हैं। रास्ता एक चिकनी मिट्टी का, रास्ता दो घीसा संगमरमर का, रास्ता तीन गिट्टी का, रास्ता चार बर्फ का। किस रास्ते पर बूझो के फिसलने की संभावना कम है? इसका सही उत्तर होगा सी रास्ता तीन गिट्टी। इसके बाद है प्रश्न बत्तीस, पहली बेंच पर बैठा हुआ छात्र ब्लैक बोर्ड पर जो लिखा गया है उसे पढ़ना मुश्किल लगता है। जब वह अंतिम बेंच पर बैठता है तब बोर्ड पर लिखा हुआ स्पष्ट पढ़ पाता है। छात्र किस रोग से पीड़ित है? इसका सही उत्तर है बी दूरदृष्टि दोष। प्रश्न तैंतीस, बुझो चार समान परखनलियों में पानी की समान मात्रा को गर्म करता है। वह अपनी परखनलियों को ज्वाला के विभिन्न क्षेत्रों में रखता है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा परखनली अ यानी कि ए। प्रश्न चौंतीस, किसी चाकू को घिस कर तेज करने के लिए निम्नलिखित में से किस सतह सबसे अधिक उपयुक्त होगी? सही उत्तर है ए पत्थर की। प्रश्न पैंतीस, बाल्टी में रंग भरा हुआ है। सोनू खाली पिचकारी का सिरा बाल्टी में डुबाकर पिचकारी को खींचकर छोड़ देता है तो देखता है कि रंग पिचकारी में भर गया, ऐसा क्यों प्रतीत होता है? इसका सही उत्तर होगा सी वायुमंडलीय दाब के कारण।
प्रश्न छत्तीस, सही कथन का चयन कीजिए। यहाँ पे सही उत्तर है सी, प्राकृतिक गैस को उच्च दाब पर संपीड़ित प्राकृतिक गैस के रूप में संग्रहित किया जा सकता है। प्रश्न सैंतीस, चित्र में दर्शाए अनुसार कोई अलार्म घड़ी एक बर्तन में रखी गई है। अलार्म की ध्वनि बर्तन के पास खड़े व्यक्ति को स्पष्ट सुनाई देती है। अब यदि बर्तन के अंदर से वायु को पूरी तरह निकाल दिया जाए तो पास खड़े व्यक्ति के लिए अलार्म ध्वनि की प्रबलता कैसे प्रभावित होगी? इसका सही उत्तर होगा सी, ध्वनि सुनाई देना बंद हो जाएगी। प्रश्न अड़तीस है, मान लीजिए पृथ्वी तथा मंगल के बीच में एक नया ग्रह खोजा गया है, इसका आवर्तकाल होगा। सही उत्तर होगा इसका ए, मंगल के आवर्तकाल की अपेक्षा कम। प्रश्न उनचालीस, दिए गए चित्र में चिकित्सक किस दर्पण का उपयोग कर रहे हैं? सही उत्तर है बी, अवतल दर्पण। प्रश्न चालीस, आपके घर के बगीचे में बहुत सारे पेड़ पौधे हैं। उन पेड़ पौधों से गिरने वाली पत्तियों के निपटान के लिए सर्वोत्तम तरीका कौन सा है? इसका सही उत्तर होगा डी, पत्तियों को एकत्र करके गड्ढे में डालकर कंपोस्ट बनाएंगे। प्रश्न इकचालीस, नीचे दी गई वस्तुओं में से कौन सी वस्तु ऊष्मा की सुचालक है? सही उत्तर है डी, स्टील की चम्मच। इसके बाद है प्रश्न बयालीस, कौन सा समूह संश्लेषित रेशों का है? सही उत्तर होगा सी, पीवीसी, पॉलीथीन, बेकेलाइट। इसके बाद है प्रश्न तिरालीस, पहली एक खिलौना कार से खेल रही है। वह अपनी कार को निम्न सतह पर दौड़ाती है। उसकी कार कौन सी सतह पर अधिक तेजी से दौड़ेगी? इसका सही उत्तर होगा सी, सीमेंट की सतह पर। प्रश्न चवालीस है, उपरोक्त ग्राफ को ध्यान से देखिए, बच्चों की आयु अनुसार भार में सर्वाधिक परिवर्तन किन वर्षों में हुआ है? इसका सही उत्तर होगा डी, बीस से बाईस वर्ष में। प्रश्न पैंतालीस, पहली ने एक रोगी वाहन को सड़क पर जाते हुए देखा। उसे आश्चर्य हुआ कि इसके आगे की ओर एम्बुलेंस शब्द उल्टा के रूप में लिखा गया है और रोगी वाहन के आगे जाने वाले वाहनों के चालकों को यह शब्द अपने पार्श्व दर्पण में सही रूप में दिखाई दे रहा है, जिससे वह रोगी वाहन को आगे निकलने का रास्ता दे रहे हैं, ऐसा प्रतीत होता है। सही उत्तर होगा डी, अनियमित परावर्तन द्वारा। इसके बाद है प्रश्न छियालीस, राजू के पास दो एकड़ कृषि भूमि है। वह अपनी भूमि भास्कर को तीन वर्षों के लिए पट्टे पर देता है। एक वर्ष के बाद भास्कर भूमि मालिक की सहमति के बिना भूमि को अपने नाम हस्तांतरित ट्रांसफर करवा लेता है। किस कानून के अंतर्गत राजू मुकदमा दर्ज करा सकता है? सही उत्तर होगा ए, दीवानी कानून। प्रश्न सैंतालीस, दिए गए यंत्र को देखें, यह क्या दर्शाता है? इसका सही उत्तर है सी, पवन की दिशा।
प्रश्न अड़तालीस है, नीचे दिए गए रेखा चित्र में कौन सा जलवायु प्रदेश दस अंश एन अक्षांश दस अंश एस अक्षांश के बीच दर्शाया गया है? सही उत्तर होगा बी, भूमध्य रेखीय जलवायु प्रदेश। प्रश्न उनचास, निम्नलिखित विकल्पों में से भारत में औपनिवेशिक शासन के दौरान कौन सा एक सामाजिक सुधार हुआ? इसका सही उत्तर होगा डी, सती प्रथा का अंत। प्रश्न पचास है, निम्न में से कौन सा कारण अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में भारतीय सैनिकों को भड़काने के लिए उत्तरदायी था? इसका सही उत्तर है ए, नए कारतूसों में गाय और सुअर की चर्बी होने का संदेह। इसके बाद प्रश्न इक्यावन है, अन्याय पर टिकी व्यवस्था को बदलकर व्यक्ति के शोषण को समाप्त करना किस आंदोलन का उद्देश्य था? सही उत्तर है ए, चंपारण आंदोलन। प्रश्न बावन, राहुल अपनी कॉलोनी के विकास हेतु कॉलोनी की मासिक बैठक में अपने सुझाव देना चाहता है, किंतु उसे बोलने से रोका गया। इससे उसके किस अधिकार का हनन हुआ? सही उत्तर होगा बी, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार। प्रश्न तेईस है, किसी भी देश की विदेश नीति की आधारशिला उसके राष्ट्रीय हित की सुरक्षा होती है और भारत की विदेश नीति का ध्येय यही है। यह कथन किस महापुरुष द्वारा संविधान सभा में कहा गया था? सही उत्तर होगा डी, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। प्रश्न चौवन है, मेरे दादाजी बताते थे कि हमारे गांव के सामने जो पर्वत है उसकी ऊंचाई धीरे धीरे कम होती जा रही है, यह कैसा स्थलीय परिवर्तन है? इसका सही उत्तर होगा डी, धीमी गति वाले परिवर्तन। प्रश्न पचपन है, दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप के मानचित्र में दर्शाई गई नदी कौन सी है? सही उत्तर है डी, अमेजन नदी। प्रश्न छप्पन, अठारह सौ अंठावन ई के पश्चात ब्रिटिश आर्थिक नीति का प्रमुख उद्देश्य था, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा बी, भारतीय संसाधनों का पूर्ण दोहन एवं शोषण। फिर है प्रश्न संतावन, दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को लाहौर अधिवेशन का प्रमुख प्रस्ताव था। सही उत्तर है ए, भारत के लिए पूर्ण स्वतंत्रता प्राप्त करना। प्रश्न अंठावन, भारतीय वायुसेना में प्रवेश पाने के लिए अधिकारी वर्ग का कौन सा पद पाना होता है? सही उत्तर है सी, फ्लाइंग ऑफिसर। प्रश्न उनसठ, इनमें से किसका उपयोग सड़क बनाने के लिए किया जाता है? इसका सही उत्तर है बी, बलुआ पत्थर। इसके पश्चात अंतिम प्रश्न है, गैसीय अपशिष्ट के निपटाने हे, निपटारे हेतु क्या उपाय किया जाना चाहिए? इसका सही उत्तर होगा डी, ऊंची चिमनी लगाना चाहिए।